हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज का इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे कि क्रैंक मशीन जो हमारा चल रहा है, इसका घंटे में कितना प्रोडक्शन होता है, इसमें कितना बिजली लगता है और इसकी क्या गारंटी होती है और इस मशीन को चलाने के लिए हमें कितना मेंटेनेंस की ज़रूरत पड़ता है। तो ये सारे टॉपिक आज हम क्लियर करेंगे। तो यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि जब भी इस तरह का वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, क्रैंक मशीन में बहुत लोग हैं कि उनको नहीं पता होता कि क्या इसका प्रोडक्शन है। बहुत तरह का मशीन बनाने वाला है, उनको भी नहीं पता होता कि क्या इसका हम प्रोडक्शन कर सकते हैं और कितना इसका प्रोडक्शन बढ़ा सकते हैं, क्योंकि बहुत लोग सिर्फ मोटर के ऊपर जाते हैं कि इसमें कितना आरपीएम का मोटर होता है। तो हम ये भी बताएंगे कि क्रैंक वाले में कितना एचपी का मोटर लगाया जाता है और कितना वोल्टेज पे चलता है। तो ये सारा आज हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, नहीं तो फिर आप कमेंट्स करके पूछोगे कि इसका आपने नहीं बताया। क्रैंक मशीन का स्पीड जो है, नॉर्मली अगर हम जब भी मशीन लेकर के आते हैं तो नॉर्मली उसमें चौदह पंद्रह सौ का स्पीड होता है। लेकिन क्रैंक मॉडल मशीन जो है वो हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि कितना हम उसको चला सकते हैं। यदि आपको उस मशीन को अच्छे से आप जानते हो और उसको आप पहले से उसको समझ रखे हो तो आप अगर स्पीड की बात की जाए तो घंटे में तीन हज़ार से पैंतीस सौ तक इसका स्पीड आपको मिल जाएगा। लेकिन जब मशीन आता है तो उस वक्त में चौदह पंद्रह सौ का स्पीड होता है। तीन हज़ार तक का स्पीड करने के लिए उसमें कुछ पार्ट्स चेंज होते हैं, लेकिन आप स्टार्टिंग में नए होते हैं तो हम आपको स्टार्टिंग में नहीं बताएंगे कि आप उसका स्पीड बढ़ा दें। लेकिन एक मशीन अगर यदि है आपके पास में, ओनली एक मशीन, तो एक मशीन में यदि आप स्पीड बढ़ाते हैं तो उसमें आपको प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। कैसे कि बार-बार आपको वो पार्ट्स चेंज करने पड़ेंगे और बार-बार आपको उस पार्ट्स को आपको खोलने पड़ेंगे। क्यों खोलने पड़ेंगे कि स्पीड यदि आप बढ़ाते हैं तो छोटे आइटम पे स्पीड तो अच्छे से बढ़ जाएगा और वो पीस भी अच्छा निकलेगा। लेकिन यदि आप थाली बनाते हैं, बारह इंच का हो गया या तेरह इंच का हो गया, और थाली पे यदि आप स्पीड को बढ़ाते हैं तो आपको थाली सही से नहीं बनेगा। तो थाली का स्पीड तो आपको रखना है वही चौदह पंद्रह सौ ही, लेकिन दोना प्लेट पे यदि आप चाहें तो नॉर्मली स्पीड उसका दो हज़ार तक रख सकते हैं, जो कि घंटे का दो हज़ार पीस निकलेगा। यदि घंटे का दो हज़ार पीस निकलेगा तो उसमें फ़ायदा क्या है, हम ये भी बताते हैं।
मशीन तो बिजली उतना ही लगना होता है, मशीन वही होता है, लेबर भी उतना ही होता है, लेकिन अगर यदि प्रोडक्शन इसमें ज़्यादा होता है तो आपका लेबर का भी बचत है, बिजली का भी बचत है और प्रोडक्शन ज़्यादा होने से समय का भी बचत है। तो दोना प्लेट पे आप इसका स्पीड बढ़ा सकते हैं। और कैसे बढ़ा सकते हैं, जब आपके पास दो तीन मशीन हो तो ज़्यादा आसान होगा बढ़ाने में। दोना प्लेट पे इसका आप 2000 तक नॉर्मली चला सकते हैं, 2500 भी कर सकते हैं और थाली आप चला रहे हो तो 1400-1500 ही कर सकते हैं, क्योंकि बहुत लोग बोलते हैं कि क्रैंक वाला स्पीड का नहीं बढ़ता है क्रैंक मशीन का स्पीड, क्योंकि 1500 तक रहता है, लेकिन ऐसा नहीं है। जो इसको जान रहे हैं, समझ रहे हैं, उनको सबको पता होगा कि कितना इसका बढ़ता है। ये वीडियो हम सिर्फ नए लोगों के लिए बता रहे हैं। अब हम बताएंगे आपको कि इसमें कितना बिजली लगता है, उसके बाद बताएंगे कि इसमें कितना एचपी का मोटर होता है और कितना होना चाहिए जो ज़रूरी होता है। तो बिजली की बात करें तो ये मशीन सिंगल फेस से चलती है और सिंगल फेस से चलने की वजह से इसमें ज़्यादा बिजली की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो इस मशीन को सिंगल फेस से चलाने के लिए आपको सिंगल फेस का लाइट लेना है, और जो कि घंटे का एक यूनिट बिजली ये खाती है क्रैंक मॉडल, घंटे का एक यूनिट। तो अगर यदि आप 10 घंटा चलाते हैं तो 10 यूनिट बिजली लगेगा इसमें। तो यदि आपके यहाँ 5 रुपये यूनिट में बिजली है तो दिन भर में आपका 50 रुपये बिजली का बिल लगेगा। क्रैंक मॉडल में ये खासियत है कि प्रोडक्शन अच्छा होता है, बिजली कम लगता है, लेबर कम लगता है। तो यदि आप क्रैंक मॉडल मशीन लगाते हैं तो 2 केवी का मीटर आप लगा लेंगे तो आसानी से आप मशीन को चला सकते हैं। वोल्टेज की बात की जाए तो उस मशीन को चलाने के लिए आपको 200 से 220 वोल्टेज होना चाहिए, जब ये मशीन आप ऑपरेट कर सकते हैं घर पे आसानी से। यदि 200 से कम है वोल्टेज तो आप उसको नहीं चला पाएंगे। अब बात करते हैं कि मोटर मशीन में कितना एचपी का होता है। तो क्रैंक मॉडल जो है मशीन, इसमें आपको मोटर यदि आप कंपनी का ले रहे हैं तो हाफ एचपी में भी काम कर जाएगा, और लोकल है तो कम से कम 1 एचपी होना चाहिए, क्योंकि हाफ एचपी का होगा तो आपका बिजली कम लगेगा, क्योंकि हाफ एचपी तो बिजली तो कम ही उठाएगा, और अगर 1 एचपी का है तो वो बिजली थोड़ा ज़्यादा उठाता है। कंपनी का मोटर लेने पे ये होता है कि आपको 1 साल 2 साल कोई टेंशन नहीं होता है, लोकल मोटर पे भरोसा नहीं होता है। यदि उसका गारंटी मिलता है तो ठीक है, वरना तो दिक्कत ही दिक्कत है। अब बात करते हैं कि इसका मेंटेनेंस क्या है। अगर ये मशीन लगाते हैं तो मेंटेनेंस हमें क्या करना होगा। तो आप लोग को एक बात हम बता दें कि इस मशीन को लगाने के लिए ज़ीरो मेंटेनेंस है, कोई मेंटेनेंस की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसमें कुछ खास उतना पार्ट पूजा होता नहीं जिसके लिए आपको मेंटेनेंस मेंटेनेंस की ज़रूरत पड़ेगी। यदि मेंटेनेंस की ज़रूरत पड़ता भी है तो सिर्फ आपको बेल्ट चेंज करना पड़ेगा, जो कि मशीन में बेल्ट पे मशीन चलता है, तो कंटिन्यू मशीन चला रहे हैं तो बेल्ट टूटेगा, क्योंकि वो टूटता है हर साल छः महीने पे बेल्ट चेंज करना पड़ता है, जो कि चार सौ पाँच सौ रुपये का आता है। उसके बाद अगर और भी कुछ मेंटेनेंस ज़रूरत पड़ेगा तो वो है ब्लॉक बैरिंग जो 208 नंबर का बैरिंग होता है, 205 नंबर का बैरिंग होता है, वो आपको टूटेगा तो वो भी टूटता है आपकी लापरवाही की वजह से। वो क्यों टूटता है वो हम नेक्स्ट वीडियो में आपको देंगे कि वो क्यों टूटता है और कैसे टूटता है। तो मेंटेनेंस इसमें दो ही चीज़ होता है, एक तो बैरिंग का होता है और दूसरा बेल्ट का होता है। और यदि आप मशीन कम पैसे का लिए हैं तो उसमें सामान डुप्लीकेट अगर आपको मिलेगा तो बेलन का भी मेंटेनेंस होगा, पुली का भी मेंटेनेंस होगा, तब आपको ज़्यादा मेंटेनेंस हो सकता है। वैसे अगर यदि आप ठोस मशीन लेते हैं तो मेंटेनेंस की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बस वही थोड़ा बहुत है, हज़ार पाँच सौ का मेंटेनेंस पड़ेगा। तो उम्मीद है कि आपको इस वीडियो से क्रैंक मशीन के बारे में बहुत कुछ समझ में आया होगा। तो यदि आपको समझ में आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को आप लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।